हेलो एवरीवन, ग्रीटिंग्स डियर, कैसे हैं बेटा आप सब? I hope you are all is well. तो आपकी वर्कशीट आ गई है शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट नंबर है बेटा ये आपकी ट्वेल्व, ये आपकी सेवन्थ क्लास की मैथ की वर्कशीट है। विद्यार्थी को अपना नाम लिखना है और अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखना है। ये वर्कशीट जो है बेटा पाँच नवंबर 2020 की वर्कशीट है। तो चलिए करते हैं शुरू, देखते हैं वर्कशीट में क्या दिया गया है। राशियों की तुलना, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है राशियों की तुलना। वर्कशीट शुरू होने से पहले बेटा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन और वर्कशीट टाइम से मिलती रहे। तो चलिए बेटा आज हम राशियों की तुलना करना सीखते हैं। आओ याद करें, चार बटे पाँच और पाँच बटे छः, इनमें से कौन अधिक है? इसके लिए हर को समान बनाते हैं, यानी कि इसका क्या लेंगे हम, हर का जो है इसको समान बनाएंगे। अब दोनों अनुपातों को भिन्न में बदलकर उनकी तुलना की जा सकती है। तो कैसे बनाएंगे बेटा, देखिए चार बटे पाँच और पाँच बटे नहीं पाँच बटे छः, तो कैसे, तो इनका हम क्या लेंगे बेटा, इनका हम एलसीएम लेंगे। कैसे, पाँच छिक्का तीस, इसका आ जाएगा एलसीएम तीस। तो पाँच को जब हम तीस से पाँच छिक्का तीस से गुना करेंगे और इसको जो है छः चौक चौबीस, यहाँ आएगा चौबीस और यहाँ पर छः पंजे तीस, पाँच पंजे पच्चीस। तो यहाँ पर देखिए एक तो आता है चौबीस बटा तीस और एक आता है पच्चीस बटा तीस। तो आपको पता चल ही गया होगा बेटा कि कौन सा बड़ा है। आगे है राशियों की तुलना करने का एक अन्य तरीका है, क्या है, प्रतिशत, अर्थात प्रति सौ इसका चिन्ह होता है प्रतिशत का। उदाहरण के लिए एक का प्रतिशत कितना होगा, एक बटा सौ, कितने, यानी कि दो परसेंट। दो का कितना होगा, दो परसेंट का, दो प्रतिशत का दो बटा सौ, यानी कि किसी भी चीज का अगर हमें प्रतिशत निकालना हो तो उसके बटे में क्या करेंगे हम, सौ करेंगे। तो प्रतिशत का चिन्ह क्या होता है, सौ, इसका मतलब होता है बेटा सौ। आगे है कि प्रतिशत ज्ञात करना जब कुल राशि सौ ना हो, अगर कुल राशि सौ ना हो तो हम कैसे करेंगे, देखिए चौबीस बटा तीस एंड पच्चीस बटा तीस, तो चौबीस बटा तीस गुना सौ, यानी कि इससे इसको काट देंगे, तीन अठे चौबीस, दस अठे अस्सी। ऐसे ही पच्चीस बटा तीस अगर हमें ऐसे ना पता चले तो हम ऐसे भी निकाल सकते हैं। फिर हमें ये साफ साफ पता लग जाता है बेटा कि अस्सी बड़ा है या तिरासी पॉइंट तीन बड़ा है। तो क्या बड़ा है बेटा, तिरासी पॉइंट तीन बड़ा है। आगे है, यदि हम देखते हैं कि जब हमें प्रतिशत ज्ञात करना हो तो हम राशि को सौ से गुना करते हैं तथा जब प्रतिशत हटाना हो तो राशि को ज्ञात करनी हो तो सौ से भाग देते हैं। कैसे, देखिए बीस परसेंट, बीस का बीस प्रतिशत निकालना है हमें तो बीस बटे सौ कितना आ गया, जीरो पॉइंट बीस। आगे है बेटा पच्चीस परसेंट निकालना, पच्चीस बटा सौ तो कितना आ गया, जीरो पॉइंट पच्चीस।
तो ऐसे ही बेटा आपको कुछ ध्यान दिया कि यहाँ उचित भिन्न का प्रतिशत सौ से कम आता है, जबकि अनुचित भिन्न का प्रतिशत सौ से अधिक आता है। कैसे? भिन्न का को प्रतिशत में बदला जा सकता है। कैसे बदला सक, जा सकता है बेटा? अगर कोई भी भिन्न दी गई है, एक तो ऐसे बोल देते हैं कि पचास का इतने परसेंट निकालो, तो यहाँ पर क्या दी गई है बेटा? भिन्न दी गई है। भिन्न है पाँच बटे चार का प्रतिशत, तो यहाँ पर क्या करेंगे हम? पाँच बटे चार गुना सौ, तो इसे काट देंगे, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस। तो यहाँ तीन बटे चार का, तीन बटे चार का गुना सौ, इसको काट देंगे तो यहाँ आ जाएगा बेटा पचहत्तर परसेंट। दशमलव को भी प्रतिशत में बदला जा सकता है, यानी अगर कोई भी दशमलव का की भिन्न है तो उसको भी जो है प्रतिशत में बदला जा सकता है। क्या करेंगे? तीन पॉइंट फाइव गुना सौ, तो यहाँ पर जो है बेटा इसको गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये दशमलव हट जाएगा और ये कितना आ जाएगा हमारा साढ़े तीन सौ। आगे है बेटा ज्ञात कीजिए कि जो है ढाई सौ का पंद्रह प्रतिशत ज्ञात करना हमें। कैसे ज्ञात करेंगे? पंद्रह बटे सौ गुना ढाई सौ, तो क्या करेंगे, इसको काट देंगे। देखिए एक जीरो से एक जीरो कट गई, पाँच दूनी दस, पाँच पंजे पच्चीस, तो ये कितना आ गया पंद्रह पंजे पचहत्तर बटे दो। तो ये कितना आ जाएगा, हम जब दो को पिचहत्तर को दो से भाग देंगे तो दो तिया छः, एक बच गया, पंद्रह उतार लिया हमने, दो सत्ते चौदह, यहाँ पर बच गया बेटा एक। तो यहाँ पर कितना आएगा, यहाँ पर अगर हम दशमलव लगा के अगर हम जीरो लगाएंगे, दो पंजे दस, कितना आ गया, यही हमारा सैंतीस पॉइंट पाँच। आगे है एक घंटे का एक प्रतिशत ज्ञात कीजिए। हमें क्या करना है, घंटे में कितनी मिनट होती हैं, साठ मिनट होती हैं, तो एक बटे सौ गुना साठ, तो जीरो से एक जीरो से एक जीरो कट जाएगी, छः बटे दस आया, तो इसको हम क्या करेंगे, भाग दे देंगे, तो कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट छः मिनट। आगे है चालीस बच्चों के सर्वेक्षण से पता चला कि पच्चीस प्रतिशत फुटबॉल खेलना पसंद करते हैं। ज्ञात कीजिए कि इनमें कितने बच्चों को फुटबॉल खेलना पसंद है। यानी कि चालीस बच्चे हैं, उनमें से पता चला कि पच्चीस परसेंट को जो है फुटबॉल खेलना पसंद है, तो इनमें से कितने बच्चे फुटबॉल खेलना पसंद था, ज्ञात कीजिए इनमें से कितने बच्चों को। तो यहाँ पर लेंगे हम बच्चों की संख्या कितनी थी, चालीस, तो चालीस में से पच्चीस परसेंट बच्चे फुटबॉल खेलना पसंद करते हैं, तो क्या होगा पच्चीस का चालीस परसेंट, तो पच्चीस बटे सौ गुना चालीस, तो एक जीरो से कट गई एक जीरो, दो दूनी चार, दो पंजे दस, पाँच पंजे पच्चीस, तो कितना आ गया ये हमारा पाँच दूनी दस, दस बच्चों को जो है फुटबॉल खेलना, चालीस में से दस बच्चों को फुटबॉल खेलना पसंद है। आगे बेटा इसी के बेस पर कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं। क्वेश्चंस के अनुमान लगाइए कि आकृति का कितना भाग रंग दिया गया है तथा कितना प्रतिशत भाग रंगीन है, कितने प्रतिशत भाग रंगीन है, तो हमें इसका प्रतिशत भी निकालना है। तो देखिए यहाँ पर कितने हिस्से हैं, एक दो तीन चार, तो कितने रंगे हुए हैं, तीन, तो इसका क्या आ जाएगा तीन बटे चार भाग जो है रंगा हुआ है। अगर हमें इसका निकालना है बेटा प्रतिशत, तो कैसे निकालेंगे हम, देखिए।
देखिए, तीन बटे चार भाग तो रंगा हुआ है, इसका निकालना हमें तीन बटे चार का हम सौ परसेंट निकाल, गुना में सौ कर देंगे तो कितना हो गया? सौ तिया तीन सौ तीन सौ बटे चार। अगर हम जो है तीन सौ को चार से भाग देंगे तो चार चार सत्ते अट्ठाईस, ये रह गया हमारा दो, चार पंजे बीस तो कितना आ गया हमारा पिचहत्तर परसेंट। आगे है कि देखिए ये चित्र दिया गया है, इसका कितना भाग रंगा हुआ है तो कितने भाग हैं? देखिए पहले तो हम ये देखेंगे बेटा कितने भाग हैं, एक और दो तो कितना हो गया एक बटे दो, यानी कि दो भाग तो हैं और एक भाग रंगा हुआ है तो कितना हो गया एक बटे दो। इसका हमें निकालना है बेटा प्रतिशत, तो क्या करेंगे हम, एक बटे दो गुना में सौ, तो यह कितना हो गया सौ बटे दो, तो कितना पचास परसेंट। सौ को हम दो से भाग देंगे तो कितना आएगा बेटा पचास परसेंट। आगे है ज्ञात कीजिए बीस परसेंट ऑफ डेढ़ सौ, डेढ़ सौ का क्या निकालना हमें बीस परसेंट निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, डेढ़ सौ गुना में बीस बटे सौ, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, कितना आ गया तीस। आगे है बेटा पिचहत्तर परसेंट का निकालना है ऑफ वन के जी। एक एक किलो में कितने ग्राम होते हैं बेटा, एक हज़ार ग्राम होते हैं, तो एक हज़ार गुना पिचहत्तर बटे सौ, तो दो जीरो से दो जीरो गई, तो ये इसको इससे गुना करेंगे तो क्या आ गया साढ़े सात सौ ग्राम। आगे है बेटा कि जो है निम्न को प्रतिशत में बदलिए कि जीरो पॉइंट पैंसठ को प्रतिशत में बदलना है, तो कैसे बदलेंगे हम, इसके गुना में हम सौ कर देंगे तो जीरो पॉइंट पैंसठ गुना में सौ, इसको गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा पैंसठ। आगे है बेटा एक बटे आठ को जो है प्रतिशत में बदलना है, तो एक बटे आठ गुना में सौ, तो क्या हो जाएगा ये सौ बटे आठ, इसको काट देंगे हम, भाग दे देंगे तो क्या हो जाएगा ये बारह पॉइंट पाँच। तो देखिए कैसे सौ को अंदर लेंगे हम, आठ आठ एकम आठ, बच गए दो, उतार ली जीरो, आठ दूनी सोलह, बच गए चार, नहीं गया वो ये यहाँ से उतार ली जीरो, तो ये कितना आ गया आठ पंजे चालीस, तो कितना आ गया हमारा बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत। आगे है निम्न को साधारण भिन्न तथा दशमलव में बदलिए, डेढ़ सौ प्रतिशत को साधारण भिन्न और दशमलव में बदलना है, कैसे, देखिए ये हो गया हमारा डेढ़ सौ परसेंट का डेढ़ सौ बटे सौ, तो अगर हम जो है डेढ़ सौ को अगर सौ से भाग देंगे तो सौ एक कम सौ, यहाँ बच गए हमारे पचास, तो यहाँ पर आ जाएगा हमें एक जीरो और उतारनी पड़ेगी, तो सौ पंजे पचास, ये कितना आ गया एक पॉइंट फाइव आंसर आ गया हमारा। आगे बेटा पाँच परसेंट को निकालना हमें दशमलव भिन्न में, तो यहाँ पर क्या करेंगे हम पाँच बटा सौ जीरो पॉइंट जीरो पाँच, अगर हम जो है पाँच को सौ से भाग देंगे तो कितना आएगा, शुरू में नहीं गया चढ़ा दी जीरो, यहाँ पर फिर फिर भी नहीं गया, चढ़ा दी ज़ीरो, एक और जो है कितने पर जाएगा अब? एक और ज़ीरो लगा देंगे, सौ पंजे पाँच सौ। तो यहाँ पर क्या आएगा बेटा? पाँच सौ। तो ये कितना आ गया? ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच हमारा आंसर आ गया। तो यहाँ पर होती है बेटा हमारी वर्कशीट कंप्लीट। आई होप आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। Thank you, thanks for watching.